नमस्कार, आप News4Nation देख रहे हैं। खबर है खेल जगत से, जहां पर Bihar क्रिकेट के एक खिलाड़ी ने World Record बना दिया है। अपना पर्दापन मैच खेलते हुए Bihar टीम के खिलाड़ी Sakibul Gani ने ट्रिपल सेंचुरी ठोक दी है, जो कि World Record है। 22 साल के इस खिलाड़ी ने 341 रनों की मैराथन पारी खेली है, जिसमें के लिए जिसको मारने के लिए उन्होंने सीधे छप्पन चौके लगाए हैं और दो छक्के उन्होंने जड़ दिए हैं। सबसे बड़ी खबर यही है कि Sakibul Gani अपना पहला रणजी मैच खेल रहे हैं और Bihar की टीम अपना पहला मैच मिजोरम के खिलाफ खेल रही है। एक वक्त ऐसा था जब Bihar की टीम इकहत्तर रनों पर तीन विकेट खोकर जूझ रही थी, मगर बाबुल कुमार के साथ Sakibul Gani ने एक मैराथन पार्टनरशिप की और उसके बाद उन्होंने World Record बना दिया है। आपको बता दें कि 22 साल के इस प्लेयर ने करीबन 405 गेंदें खेली हैं और मैदान के 360 डिग्री पर रन बनाए हैं। करीबन 341 रनों की सबसे लंबी पारी के बाद एक World Record बनाया है। World Record इस बात का कि किसी फर्स्ट क्लास मैच को खेलते हुए किसी पहले प्लेयर ने किसी अपने पदार्पण मैच में ही 300 से अधिक रन ठोक दिए हैं। आपको बता दें कि Bihar क्रिकेट अपने एक तरह के नए आयाम को गठित कर रहा है, लिख रहा है। जिस तरीके से पिछले ही दिनों छह प्लेयरों का नाम चयनित किया गया था आईपीएल के मेगा ऑक्शन को देखते हुए, उसमें से दो प्लेयरों को फ्रेंचाइजियों ने खरीदा भी था। मगर जिस तरीके से लगातार अब Bihar क्रिकेट के प्लेयर मैदान पर अपना रंग दिखा रहे हैं, अपना प्रदर्शन लगातार सुधार रहे हैं, इससे Bihar क्रिकेट को आने वाले समय में बहुत फायदा हो सकता है। मगर सबसे बड़ी खबर यही है कि Sakibul Gani ने अपनी मैराथन पारी को खेलकर Bihar क्रिकेट का नाम ऊंचा किया है। बाबुल कुमार के साथ उनकी एक मैराथन पार्टनरशिप हुई, 341 रन उन्होंने अकेले बनाए हैं। जब Bihar की टीम मैदान पर जूझ रही थी तो Sakibul Gani ने सबके छक्के छुड़ा दिए। देखिए हमारी ये रिपोर्ट किस प्रकार से मैराथन पारी को एक तरह से मैराथन आयाम दिया है प्लेयर Sakibul Gani ने। Bihar के 22 साल के बल्लेबाज Sakibul Gani की फर्स्ट क्लास क्रिकेट करियर की धमाकेदार शुरुआत हुई है। गनी ने पहले ही फर्स्ट क्लास मैच में ट्रिपल सेंचुरी ठोक दी है। वो ऐसा करने वाले दुनिया के पहले बल्लेबाज बन गए हैं। इसी के साथ वो Ranji Trophy में डेब्यू करते हुए सबसे बड़ा स्कोर बनाने वाले बल्लेबाज भी बन गए हैं। Sakibul Gani ने मिजोरम के खिलाफ कोलकाता में खेले जा रहे Ranji Trophy के मुकाबले में अपनी ट्रिपल सेंचुरी तीन सौ सत्तासी गेंदों पर 50 चौके जमाते हुए पूरी की। Sakibul Gani से पहले फर्स्ट क्लास डेब्यू पर सबसे बड़ी पारी खेलने का रिकॉर्ड मध्य प्रदेश के बल्लेबाज अजय रोहेड़ा के नाम था। उन्होंने 2018-19 के रणजी सीजन में हैदराबाद के खिलाफ मुकाबले में यह उपलब्धि हासिल की थी। तब उन्होंने दो सौ सड़सठ रन की पारी खेली थी। Bihar के शाकिबुल ने तो सीधे तिहरा शतक ही जड़ दिया। तो Bihar टीम से खेलते हुए Sakibul Gani ने एक World Record बनाया है। तीन सतासी गेंदों का सामना करते हुए उन्होंने ट्रिपल सेंचुरी ठोक दी। इस ट्रिपल सेंचुरी में उन्होंने 50 चौके जमाए और जब अंत में वह आउट हुए तो उन्होंने तब तक 341 रन का बड़ा स्कोर खड़ा कर दिया था, एक निजी स्कोर जो कि World Record है। इससे पहले रणजी सीजन के 2018-19 के सत्र में ही मध्य प्रदेश के बल्लेबाज अजय रोहेरा ने दो सौ सड़सठ रनों की पारी खेली थी, मगर आज जो Sakibul Gani ने पारी खेली है, मैराथन पारी, उसे शायद ही अब फिलहाल तोड़ा जाए, क्योंकि ये एक World Record है। सिर्फ 22 साल के प्लेयर ने 300 से अधिक रन मार दिए हैं अपने पर्दापण मैच में, तो इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि Bihar के खेल जगत में कितनी प्रतिभा छुपी हुई है, कितने खिलाड़ी हैं जिन्हें सिर्फ स्टेज मिलने की ज़रूरत होती है, चाहे वह कुछ भी कर सके। लगातार खबरों में बने रहने के लिए आप देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।